Rajesh law centre में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग चर्चा करेंगे दहेज हत्या पे। दहेज हत्या क्या वाकई में कोई अपराध है या दहेज हत्या कोई अपराध ही नहीं है? ठीक है, इसी विषय पे आज की चर्चा होगी। सबसे पहले आप लोग चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते रहिए। यदि समझ में आता है तो, नहीं समझ में आता है मत करिए। लेकिन कोई भी वीडियो एक बार में अगर समझ में नहीं आती है तो दोबारा कोशिश करिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर एक वीडियो एक बार में आपको समझ में आ जाए। क्योंकि जब हम कानूनी विषयों पर चर्चा करते हैं, कानूनी पहलुओं पर चर्चा करते हैं, धाराओं पर चर्चा करते हैं, तो थोड़ा सा कानून समझना कठिन होता है। इसलिए एक बार में समझ में अगर नहीं आ रहा है तो आप वीडियो को दोबारा देखिए, दोबारा देखिए, गारंटी है समझ में आ जाएगा। ठीक है, शब्दों पे ध्यान दीजिए, एक एक शब्द पे ध्यान दीजिए मैं बोल क्या रहा हूँ। तो आइए हम लोग दहेज हत्या पे चर्चा करते हैं। दहेज हत्या क्या है, ये कोई अपराध है या नहीं? ठीक है, तो सबसे पहले समझिए, दहेज हत्या कोई अपराध नहीं है। दहेज हत्या वर्तमान में भारत में कोई अपराध नहीं है। अब आप भड़किए नहीं, भड़किए नहीं कि दहेज हत्या कोई अपराध नहीं, सर ये क्या कह रहे हो? ठीक है, आपने तो बिल्कुल से उल्टा बता दिया कि अभी तक तो दहेज हत्या में मुकदमा दर्ज हो रहा था, आप करो दहेज हत्या अपराध नहीं है। जी हाँ, दहेज हत्या कोई अपराध नहीं है। क्यों नहीं है, इसी पे तो चर्चा करेंगे। यही तो बताने के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं। यही तो भ्रम है लोगों का कि दहेज हत्या कोई अपराध है। दहेज हत्या अपराध नहीं, दहेज हत्या अपराध नहीं है। ठीक है, इसका ये मतलब नहीं कि भरपेट दहेज मांगिए और दीजिए, ठीक है, नहीं, समझिए, ध्यान से समझिए। हाँ, अगर किसी बच्चे को पीसीएसजे, यूपी एपीओ या अदर स्टेट के एपीओ का एग्जाम, ठीक है, या एकेडमिक एग्जाम की तैयारी करना है, ठीक है, एकेडमिक एग्जाम में अच्छे नंबर्स लाने के लिए, ठीक है, आपको जरूर लगता है कि मुझे कोचिंग करनी चाहिए, तो हमारी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लासें लगातार संचालित की जा रही हैं। आप इस नंबर पर संपर्क करके जो है अपनी सुविधा अनुसार क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आइए दहेज हत्या पे हम लोग चलते हैं। क्या है तो दहेज हत्या कोई अपराध नहीं है वर्तमान में, सबसे पहले ध्यान रखिएगा। ठीक है, अपराध क्या है? हत्या। ठीक है, हत्या अपराध है, यानी हत्या करना अपराध है। दूसरा अपराध क्या है? दहेज मृत्यु। ठीक है, दहेज मृत्यु अपराध है, दहेज हत्या अपराध नहीं है। दूसरा अगला अपराध क्या है? दहेज का लेना देना, लेना या देना, यानी दहेज मांगना। ठीक है, और दहेज, अगला क्या है? दहेज मांगना।
ठीक है, ये अपराध है। ठीक है, दहेज हत्या कोई अपराध नहीं है, इस पे कोई भी धारा आईपीसी में या दहेज प्रतिषेध अधिनियम में नहीं लिखी हुई है। अपराध क्या है? हत्या करना अपराध है। आईपीसी की धारा 302 में मुकदमा बनेगा, एफआईआर दर्ज होगी। दहेज मृत्यु कारित करते हैं तो 304 बी का मुकदमा बनेगा आईपीसी का। दहेज लेते या देते हैं तो धारा 3 डीपी एक्ट का मुकदमा बनेगा। दहेज मांगते हैं तो धारा 4 डीपी एक्ट का मुकदमा बनेगा। अब प्रश्न ये है कि दहेज हत्या तो अपराध नहीं है, फिर हत्या अपराध है और दहेज मृत्यु अपराध है। हत्या और दहेज मृत्यु में क्या अंतर होता है, इस पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं और आप लोगों को समझाया हूं, आप लोग वहां से जाके वीडियो को देख सकते हैं। हाँ, यहाँ मैं फिर आपको मोटा मोटा बताऊंगा कि फिर क्या है दहेज मृत्यु, किस धारा में अपराध है। 304 बी में ये अपराध है दहेज मृत्यु। दहेज मृत्यु 304 बी में अपराध है। दहेज मृत्यु कब लगता है, कब दहेज हत्या का मुकदमा चलता है, कब दहेज मृत्यु का मुकदमा चलता है, इसको जरूर मैं यहाँ समझाऊंगा आप लोगों को। ठीक है, मैं फिर आप लोगों से कहूँगा अगर चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक शेयर कमेंट करते रहिए। ठीक है, बाकी तो मैं समझाने का काम करता ही रहूँगा। दहेज मृत्यु का मुकदमा किसी पे तब दर्ज होता है, अभी हत्या पे नहीं चल रहे हैं, दहेज मृत्यु पे, जब महिला को यानी विवाहित महिला को, ठीक है, चाहे उस समय वो विवाहित हो या ना हो, ठीक है, लेकिन एक बार विवाहित हो चुकी हो, एक बार विवाहित हो चुकी, विवाह हो चुका हो, अब विवाह के दौरान या वैवाहिक हैसियत खत्म हो गई, मतलब कि उस विधवा हो गई है महिला, तलाक नहीं, विधवा हो गई है, लेकिन अपने ससुराल में ही रह रही है। उस दौरान अगर उस दहेज की मांग की जाती है, उससे दहेज की मांग की जाती है या दहेज के लिए क्रूरता उससे की जाती है। अब कौन करेगा, पति तो है नहीं, और लोग करेंगे। पति जब थे तो पति के द्वारा किया जा रहा था या घर के लोगों के द्वारा किया जाता या सब लोगों के द्वारा किया जा रहा था। ठीक, तो ऐसी स्थिति में अगर दहेज की मांग की जाती है, ये साबित हो जाता है और महिला की उसी दौरान विवाह के सात वर्ष के भीतर, ध्यान रखिएगा, दहेज मृत्यु का केस तभी लगेगा जब विवाह से सात वर्ष के भीतर मृत्यु हुई हो। अगर सात वर्ष से ऊपर हो गया शादी के, तब दहेज मृत्यु का अपराध नहीं बनता है। तो विवाह के सात वर्ष के भीतर महिला की मृत्यु हुई हो और मृत्यु असामयिक रूप से हुई, यानी अननेचुरल डेथ हुई हो, स्वाभाविक मृत्यु ना हुई हो, ठीक है, और मृत्यु हुई कैसे, यानी अननेचुरल हुई हो, यानी एक तो स्वाभाविक ना हुई हो, और दूसरे ही हुई कैसे है ये साबित ना हुआ हो, यानी ये तो साबित हो जाए कि अननेचुरल डेथ है वो, यानी प्राकृतिक मृत्यु नहीं है, लेकिन हुई कैसे है ये ना साबित हो पाए कि सांप काटने से हुई है कि जला के मारा गया है महिला को, ठीक है, या महिला ने सुसाइड कर लिया, ये ना साबित हो पाए। बस इतना साबित हो कि महिला की मृत्यु हो गई, कैसे हुई ये पता ना चल पाए, ठीक है, ये पता ना चल पाए, ये साबित ना हो पाए कोर्ट में कि कैसे मृत्यु हुई है। तब ऐसे और ये साबित हो जाए कि मृत्यु के समय या उसके पूर्व पति या नातेदारों द्वारा दहेज की मांग की जा रही थी, या उस दहेज की मांग के लिए क्रूरताएं उसके साथ हो रही थी, उसको प्रताड़ित किया जा रहा था घर में, ठीक है, उसको तरह तरह के धमकियां दी जा रही थी, गालियां दी जा रही थी, परेशान किया जाता था, मानसिक रूप से टार्चर किया जाता था, शारीरिक रूप से उसे टार्चर किया जाता था, ठीक है, उस पर लांछन लगाए जाते थे, तो इस तरह से उसके साथ क्रूरता हो रही थी। ऐसी स्थिति में दहेज मृत्यु का अपराध बनता है। कौन सा अपराध? दहेज दहेज मृत्यु का अपराध बनेगा। ये दहेज हत्या नहीं है, ध्यान रखिए, इसे दहेज मृत्यु कहेंगे। और धारा 304 बी आईपीसी का अपराध बनता है। 304 बी, ये 304 बी मूल धारा नहीं है आईपीसी की, ये बाद में जोड़ी गई है आईपीसी में, ठीक है, ये बाद में जोड़ी गई है। कब जोड़ी गई है? ये 1986 में जोड़ा गया है, 1986 में। 1986 से पहले दहेज मृत्यु अपराध नहीं था। तो ये दहेज मृत्यु कब लगेगा? जब विवाह के सात वर्ष के भीतर महिला की मृत्यु हो गई हो, मृत्यु के समय पति या नातेदारों द्वारा उसके साथ दहेज की मांग की जा रही थी या दहेज की मांग के लिए क्रूरता की जा रही थी, उसे प्रताड़ित किया जाता, परेशान किया जा रहा था, ठीक, ऐसी स्थिति में दहेज मृत्यु का अपराध बनता है। लेकिन शर्त यह है कि मृत्यु साबित ना हो पाई हो, कैसी हुई हो, बस वो मृत्यु आकस्मिक हुई हो, नेचुरल डेथ ना हुई हो, ठीक है। अगर नेचुरल डेथ है, प्रकृति अनुसार मृत्यु हो गई है, बीमार चल रही थी महिला की मृत्यु हो गई, तो फिर दहेज मृत्यु का केस नहीं बनेगा, ठीक है, क्योंकि वो नेचुरल डेथ है, भले बीमारी से हुई है। लेकिन अगर मृत्यु हुई ये साबित नहीं, जैसे घर में महिला की मृत्यु सांप काटने से हो गया तो भी दहेज मृत्यु का केस नहीं चलेगा, ध्यान रखिए, दहेज मृत्यु का केस यानी 304 बी का मुकदमा नहीं चलेगा। महिला ने जहर पी खा लिया है, खुद खाना बनाते समय जल के मर गई है, तो ये दहेज मृत्यु का केस है क्योंकि वहां साबित है मृत्यु कैसे हुई है। अगर मृत्यु साबित ना हो पाए तब दहेज मृत्यु का अपराध बनता है। यहाँ कोर्ट ये मान लेता है कि महिला को घर में मारा गया दहेज के लिए, लेकिन ये साबित नहीं है, तब 304 बी का केस चलता है। अगर ये साबित हो जाए कि महिला को दहेज के लिए मारा गया है, जला के मारा गया है, जहर दे के मारा गया है, गला दबा के मारा गया है, पानी में डुबा करके मारा गया है, लट जो है फांसी से लटका, फंदे पे लटका दिया गया, किसी भी तरह से मारा गया, पीट पीट के मार डाला गया है, सर खून के मार डाला गया है, गला रेत के मार दिया गया, किसी भी तरह से मार दिया गया है, तब ये दहेज मृत्यु का अपराध अब नहीं बनेगा।
अब ये हत्या है और इसको हम दहेज हत्या नहीं कहते हैं। व्यवहार में दहेज के लिए अगर महिला को मारा जाता है तो उसे दहेज हत्या कहते हैं, लेकिन ये दहेज हत्या लीगल टर्म नहीं है, ये एक सामाजिक टर्म है, सामाजिक शब्द है दहेज हत्या। कानून में दहेज हत्या कोई अपराध नहीं है। तो अगर ये साबित हो गया कि महिला को मारा गया है दहेज के लिए, तब वो दहेज हत्या नहीं कहलाता है, वो केवल हत्या कहलाता है। क्या कहलाता है? हत्या। और हत्या के लिए दंड लिखा धारा 302 में, इसलिए 302 का एफआईआर दर्ज हो जाएगा। दहेज हत्या कहीं अपराध ही नहीं है, लेकिन व्यवहार में क्या है कि जब दहेज के लिए किसी को मारा जाता है तो उसको दहेज हत्या हम कहते हैं, लेकिन वो दहेज हत्या नहीं है, वो दहेज मृत्यु है। ठीक है, अगर ये साबित नहीं हो पाए कि मृत्यु कैसे हुई है, तो अगर साबित हो गया कि मृत्यु कारित की गई है ससुराल वालों के द्वारा, तब वो हत्या 302 का मुकदमा बनेगा। ठीक, अगर साबित नहीं हो पाया तो 304 बी का मुकदमा बनेगा। अंतर क्या है, 302 का मुकदमा बनता है तो बहुत गंभीर है, इसमें सजा मैक्सिमम मृत्युदंड है, मिनिमम आजीवन कारावास है, यानी कम से कम आजीवन कारावास का सजा तो आपको दिया ही जाएगा, पूरा जीवन जेल में रहना पड़ेगा। अगर दहेज मृत्यु का आरोप बन रहा है यहाँ पे 302 का नहीं बन पा रहा है, यानी जो है हत्या कारित की गई है, साबित नहीं हो पाया कि घर वालों ने मारा है उसे, ठीक, तब 304 बी का मुकदमा बनेगा। इसमें मिनिमम सजा सात साल है, यानी सात साल आप जेल में रह के भी बाहर आ सकते हैं। हाँ, अधिकतम सजा आजीवन कारावास तक दिया गया है। तो इस तरह से आपने देखा दहेज हत्या क्या है, दहेज मृत्यु क्या है। दहेज हत्या एक सामाजिक शब्द है, ये कानूनी शब्द नहीं है, विधि में ये अपराध नहीं है, अपराध हत्या है या दहेज मृत्यु है। ठीक, तो इस तरह से उम्मीद है कि आप लोगों ने अच्छे से इसको समझ लिया होगा। मैं और सारे विषयों पे आप लोगों को इस पे कानून बना के जो है वो विधि बना करके, वो सॉरी वीडियो बना करके आप लोगों को समझाता रहूँगा।